यहाँ पर हम देखने वाले परिमेय संख्याओं को जोड़ना कैसे, तो बहुत सिंपल सी ट्रिक है। देखिए two by three plus one by three, सबसे पहले तो परिमेय संख्या अगर कोई नंबर हमारे पास p अपॉन क्यू की फॉर्म में है, ऊपर वाला जो है वो हमारा अंश कहलाएगा और नीचे वाला जो है हमारा हर कहलाएगा। इसकी कंडीशन ये है कि q की वैल्यू बस जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, तब वो परिमेय संख्या कहलाएगा। अब हमको इसको ऐड करना है, जोड़ना कैसे है, तो जोड़ने के लिए जब तक दोनों रैशनल नंबर्स के दोनों परिमेय संख्याओं के हर बराबर नहीं होंगे हम उसको नहीं जोड़ सकते। तो सबसे पहला केस दोनों के हर को बराबर करना होगा। इसकी दो मेथड है, तो दोनों मेथड को बहुत अच्छे से देखिए, जिसमें ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाए वो हमारे लिए बहुत ईजी बन जाएगी। देखिए सबसे पहले तो हम एलसीएम ले सकते हैं, थ्री और टू का एलसीएम। तो एलसीएम लेने के लिए ये मेथड है गुणनखंड विधि, फैक्टराइजेशन मेथड। टू से डिवाइड करते हैं सबसे पहले छोटी नंबर से, तो ये हो गया वन टाइम और थ्री से ही हो गया वन टाइम और ये वन टाइम, थ्री टू ज़ा सिक्स, दोनों का एलसीएम जो आया वो आया हमारे पास सिक्स। आगे सॉल्व करने का तरीका, जो पहली रैशनल नंबर है, पहली परिमेय संख्या जो है उसके डिनोमिनेटर से जो एलसीएम आया उसको डिवाइड किया, सिक्स में डिवाइड किया थ्री से, थ्री से सिक्स में टू टाइम और टू का मल्टीप्लाई टू में, तो ये हो गया टू टू ज़ा four plus second rational number के डिनोमिनेटर से ये वाले हर से जो एलसीएम आया उसको डिवाइड किया, तो सिक्स में डिवाइड किया हमने टू से, ये हुआ थ्री टाइम और थ्री का मल्टीप्लाई वन में कर दिया, थ्री वन ज़ा थ्री। अब इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन बाई सिक्स। ये पहली मेथड। दूसरी मेथड इसकी ये है, छोटा सा क्वेश्चन लिया हुआ है मैंने यहाँ पर ताकि आपको परिमेय संख्याओं को जोड़ना कैसे है छोटे क्वेश्चन से वो बहुत आसानी से बन जाए। अब देखिए दूसरी मेथड क्या है, same question two by three लिखा हुआ है प्लस वन बाई टू लिखा हुआ है। तो सबसे पहला काम क्या करो, आप दोनों के डिनोमिनेटर को सेम कर दो, इक्वल कर दो। तो पहली परिमेय संख्या उसके हर से दूसरी परिमेय संख्या के अंश में भी और हर में भी गुणा कर दो, और दूसरी परिमेय संख्या के हर से पहली परिमेय संख्या के अंश में भी और हर में भी गुणा कर, कर दो। तो क्या होगा, टू से इसमें भी मल्टीप्लाई टू बाई थ्री, तो अंश में भी और हर में भी मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस सेकंड रैशनल नंबर हमारे पास वन बाई टू है, इसमें किससे मल्टीप्लाई करने के लिए बोला है, पहली परिमेय संख्या के हर से, तो इंटू थ्री ऊपर भी और नीचे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, टू टू ज़ा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री टू ज़ा ये हो गया सिक्स। देखिए दोनों के हर बराबर हो गए। अब जो एलसीएम आएगा वो भी सिक्स आएगा, ऊपर के नंबर को हम जैसा कि वैसा लिख देंगे, तो ये हो जाएगा फोर और थ्री सेवन बाई सिक्स। तो ये सेवन बाई सिक्स, ये सेवन बाई सिक्स, दोनों ही केसेस में हमने परिमेय संख्याओं को जोड़ा है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आप लोगों से क्वेश्चन को बहुत अच्छे से सॉल्व करते बनेगा। इसके एक दो एग्जांपल और देखते हैं हम यहाँ पर, और परिमेय संख्याओं को जोड़ना कैसे है इसको बहुत अच्छे से सीखते हैं। तो एक और एग्जांपल मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, छोटा सा एग्जांपल ताकि चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। One by four plus two by three, one by four plus two by three. देखिए एक फोर और एक थ्री, एक का डिनोमिनेटर फोर है, एक का डिनोमिनेटर थ्री है, एक का हर चार और एक का तीन है, दोनों को जोड़ना है। तो पहली मेथड दोनों का एलसीएम ले लो। एलसीएम लेने का तरीका क्या है, फोर और ये थ्री, टू से डिवाइड किया टू टाइम, थ्री में नहीं होता है, टू से डिवाइड किया वन टाइम, ये थ्री, और थ्री से वन और ये हो गया वन। तो देखिए एलसीएम क्या है, थ्री टू ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, फोर से इस ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे। पहली मेथड जो है परिमेय संख्या को जोड़ने की, छोटी सी मेथड है, फोर से ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे, कितने टाइम डिवाइड होगा ये? थ्री टाइम, और थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री का मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे, प्लस इस ट्वेल्व में इस थ्री से डिवाइड किया फोर टाइम और फोर का मल्टीप्लाई टू में कर दिया तो फोर टू ज़ा ही हो जाएगा एट, एट और थ्री हो गया हमारे पास इलेवन अपॉन ट्वेल्व। देखिए दूसरी मेथड से भी हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास one by four plus two by three. आपको बस एलसीएम लेते आना चाहिए कि एलसीएम लघुत्तम कैसे लेना है और उसको सॉल्व कैसे करना है। दूसरी मेथड क्या है, पहली परिमेय संख्या उसके हर से जो दूसरी परिमेय संख्या है उसके अंश में भी और हर में भी गुणा कर दो, और दूसरी परिमेय संख्या के हर से पहली परिमेय संख्या के अंश में भी और हर में भी गुणा कर दो। इससे क्या होगा, दोनों के जो डिनोमिनेटर हर है वो सेम हो जाएंगे। तो देखिए ये हमारे पास वन बाय फोर लिखा है, थ्री से दोनों में मल्टीप्लाई करने के लिए बोला है तो ऊपर भी और नीचे भी, प्लस टू बाय थ्री, इसमें फोर से तो ये हो जाएगा four by four, three one ज़ा थ्री, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, प्लस फोर टू ज़ा एट बाय फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। देखिए दोनों के डिनोमिनेटर इक्वल हो गए, दोनों का एलसीएम लेंगे ट्वेल्व आ जाएगा और ये थ्री प्लस एट जैसा कि वैसा, और ये आ जाएगा हमारे पास इलेवन अपॉन ट्वेल्व। तो यहाँ पर हमने परिमेय संख्या को जोड़ना कैसे है वो देखा है। I hope दोस्तों बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगे। Thank you friends.